देखिए, उंगली करना जो है हमारे देश में अगर ये बात हम किसी से करते हैं तो इसे काफ़ी डेरोगेटरी माना जाता है, एक गाली के रूप में माना जाता है। मुझे याद आ रहा है मेरी वो फीमेल फ्रेंड जो कार सीख रही थी एक बार, उनके ट्रेनर ने जब उनसे कह दिया था कि आप ये काम नहीं करोगे तो मुझे उंगली करनी पड़ेगी आपको, तो उन्होंने ट्रेनर को चांटा मार दिया था, इतना उन्हें बुरा लगा था। लेकिन सेक्स में जब हम सेक्स करते हैं, संभोग करते हैं, इंटरकोर्स करते हैं, फोरप्ले करते हैं, इसमें उंगलियों को आपको हल्के में नहीं लेना चाहिए। उंगली के प्रयोग से भी आप अपने पार्टनर को असीम सुख का अनुभव करवा सकते हैं। तो कैसे करवा सकते हैं और उंगलियों का प्रयोग और हथेलियों का प्रयोग कैसे करना है, I am sure आपको जानना है, और जानना है तो आपको मेरे साथ पूरे वीडियो में बने रहना है फ्रेंड्स। और अभी तक अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना है फ्रेंड्स। देखिए, मेडिकल साइंस जो सेक्स ड्यूरेशन की बात करती है, जो सेक्स की बात करती है, वो तीन से सात मिनट की ही बात कर रही है। उसका मतलब ये है, उनका आशय ये है कि जब लिंग योनि के अंदर प्रवेश करता है, जस्ट प्रवेश करता है, तब से सेक्स टाइम मान शुरू हो जाता है। और जैसे ही वीर्य निकल जाता है, यानी सीमन निकल जाता है योनि के अंदर, वेजाइना के अंदर, तब सेक्स टाइम ख़त्म। लेकिन इससे पहले जो चीज़ आती है वो है फोर प्ले। मेडिकल साइंसेज ने ये कहा है कि अगर आप तीन मिनट का सेक्स करते हैं, अगर आपका सेक्स ड्यूरेशन तीन मिनट का है, तो कम से कम आपको तीन टाइम्स यानी करीबन दस मिनट का फोर प्ले करना ही चाहिए। और फोर प्ले करने का अद्भुत तरीका है उंगलियों की मदद से। पहले मैं बात करूं लड़कों की। अब लड़कों की बात करें या मर्दों की बात करें तो उंगली का मतलब यही समझ में आता है कि योनि में उंगली करना है या उनको आनंद देना है, पर यही मतलब नहीं है। आप उंगलियों की मदद से उनके बालों को छू सकते हैं, हथेली और उंगलियों की मदद से। आप उनके नाक पर धीरे-धीरे उंगली फेर सकते हैं, चीक बोन्स पर, होठों पर, मुंह के अंदर, गले के पास, गर्दन के पास यहाँ पर हाथ फेर सकते हैं। यहाँ पर लड़की को और महिलाओं को बहुत ज़्यादा उत्तेजना होती है और उनके जो ब्रेस्ट एरिया है यहाँ पर धीरे-धीरे हाथ फेर सकते हैं। नाभि पर, योनि पर तो है ही, उनकी जो जांघ है उसके आसपास का एरिया, पाँव में भी, पाँव पर अगर आप धीरे-धीरे हाथ फेरते हैं, लाइट एकदम डिम है और निवस्त हो चुकी है आपकी पत्नी, आपकी प्रेमिका, आपकी सखी, आपकी लिव इन पार्टनर, उनके पाँव पर आप धीरे-धीरे पूरे पाँव पर हाथ फेरते हैं अपनी उंगलियों से, उंगलियों का जादू चलाते हैं। जिन लड़कों को ये आता है ना, लड़कियां उनकी दीवानी हो जाती है दोस्तों। तो ये ट्राई करिए ज़रूर।
और लड़कियों के लिए ये संदेश है मेरा कि आजकल जो जद्दोजहद भरी ज़िंदगी है, इसमें मर्द थका हारा घर पे आता है और थका हारा आने के बाद आपकी इच्छा है कि वो सेक्स करे। उसको ऑन कैसे करना है? ऑन मतलब क्या है? सेक्स के लिए तैयार करना। मैं आपको मेथड बताता हूँ। लड़कियों और महिलाओं, आपको उंगलियों का प्रयोग करना है, सारी उंगलियों का। जैसे आप रात हो चुकी है, आप दोनों बिस्तर पर हैं और आप दूसरे एक दूसरे से बात कर रहे हैं, अभी डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं कि सेक्स करना है कि नहीं करना है। आपके हस्बैंड को शायद नहीं करना है, वो थका हुआ है, दिन भर काम करके आ रहा है, लेकिन आपको करना है, आप में वो आग लग रही है। तो आपको क्या करना है कि जो उनका अंडरवेयर है उसके अंदर हाथ डालकर उनकी, उनका जो लिंग है उस पर धीरे-धीरे उंगलियों से और हथेली से हाथ फेरना है। और लिंग ही नहीं, नीचे जो बॉल्स हैं, टेस्टिकल्स, उस पर भी धीरे-धीरे हाथ फेरना है, उसको मसाज देना है। लड़कों के भी जो निपल्स हैं, इस पर हाथ से आपको धीरे-धीरे उंगलियों से हाथ फेरना है। देखना कितने एक्साइटेड होंगे। और वो बातें हैं, बालों पर हाथ फेरना है, नाक पर हाथ फेरना है, चीक बोन्स, ये तो कॉमन है लड़के लड़कियों के बीच में। ये सब अगर आप करेंगे, नाभि पर भी आप धीरे-धीरे उंगली लगा सकते हो, स्पेशली अंडरवेयर के अंदर जो एरिया है उसको उंगलियों से और हथेलियों से मसाज करेंगे ना आप, तो आपका जो मर्द है, आपका जो पार्टनर है, वो जल्दी ऑन हो जाएगा। और कितना भी थका हुआ हो ना, वो चालू हो जाएगा, जो चीज़ चाहिए आपको मिल जाएगी आपको, ठीक है। तो उंगलियों का इम्पोर्टेंस मैंने आपको बताया, उंगलियों को कभी भी हल्के में नहीं लेना चाहिए, ठीक है। और उंगलियों का ध्यान भी रखना चाहिए हमें, कुछ जेल लगाना चाहिए, क्रीम लगाना चाहिए, या उंगलियों में नाखून लंबे ज़्यादा ना हो, कटे फटे ना हो, इससे आपको इन्फेक्शन हो सकता है और साथ में दूसरे वाले को, अगली को या अगले को चोट भी लग सकती है। तो इसलिए उंगलियों के प्रयोग करने से पहले, हथेलियों के प्रयोग करने से पहले ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। जो भी इन्फॉर्मेशन मैंने दी अगर अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, बेल आइकन को हिट करिएगा, जिससे मेरे सारे वीडियोस आपको आसानी से मिल जाएंगे। फिर मिलता हूँ किसी और दिन ऐसी इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करते हुए। तब तक के लिए बाय, टेक केयर फ्रेंड्स।